अभी NIOS में एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम बच्चों के साथ ये चल रहा है कि जिन बच्चों ने NIOS में रजिस्ट्रेशन लिया, एडमिशन करवाया, उनका रजिस्ट्रेशन अभी तक कंफर्म ही नहीं हुआ है। अब बच्चों के मन में कई तरह के सवाल दिमाग में घूमे जा रहा है, रिजेक्ट हो गया तो, और अगर रिजेक्ट हो गया और ये एग्जाम हम नहीं दे पाए तो पार्टिकुलर अगला कोई एग्जाम हम देना चाह रहे हो वो नहीं दे पाएंगे, लाइफ खराब हो जाएगा। मतलब इतनी तरह की चीज़ें चल रही है, पैसा फंस गया तो, ये हो गया तो, तो ये सारी चीज़ें, जैसे आपने अगर मान लो अप्रैल 2025 में रजिस्ट्रेशन करवाया हो और अभी तक आपका कंफर्म नहीं हुआ है, अगर आपने मान लो ऑन डिमांड में करवाया है अभी तक आपका कंफर्म नहीं हुआ है, या फिर आपने अक्टूबर 2024 में करवाया है और अभी तक आपका कंफर्म नहीं हुआ है, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। और इस वीडियो के एंड तक वो सारी चीज़ें हम आपको बताएंगे कि अगर आपका कंफर्मेशन अभी तक नहीं आया है तो आपको क्या करना चाहिए। हाथ पे हाथ धरे नहीं बैठना है, नहीं तो वाकई में कंफर्म फिर नहीं होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की सेशन को। उम्मीद करेंगे कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन किया होगा। इससे हम और हमारी पूरी टीम को मोटिवेशन मिलता है ताकि आपके साथ साथ में हम चलते रहें और बीच बीच में जो भी प्रॉब्लम्स आता है उन प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए ऐसे ही यूजफुल वीडियो लेकर आते रहें। NIOS में एडमिशन पेंडिंग हो रहा है और क्या लिख के आ रहा है, तो लिख के आ रहा है वेरिफिकेशन अंडर प्रोग्रेस। ये चीजें आपको दिखाई दे रही होगी। अब इन चीजों में तीन तरह के विद्यार्थी को हम मेंशन करना चाहेंगे। सबसे पहले जो हम मेंशन करना चाहेंगे उन विद्यार्थियों को जो अक्टूबर 2024 में रजिस्ट्रेशन लिया है। देखिए, जिनका भी अक्टूबर 2024 में अभी एडमिशन हुआ है, क्योंकि ये बिल्कुल लेटेस्ट है, यानी कि 31 जुलाई इसका लास्ट डेट था, तो अगर आपने अभी हाल फिलहाल में करवाया है तो आपको यहाँ पर वेट करना चाहिए, आपको इंतजार करना चाहिए, आपको कोई पैनिक होने की जरूरत नहीं है। लेकिन आपको अगर लगता है कि बिल्कुल ही टाइम बहुत ज़्यादा आपका हो गया है, आपका एक महीना हो चुका है, आपने एक महीना पहले रजिस्ट्रेशन लिया था, दो महीने हो चुके हैं, तीन महीने हो चुके हैं, तो ऐसे केस में अगले स्लाइड में हम आपको बताएंगे कि आपको क्या करना चाहिए, ठीक है। लेकिन अभी रिसेंट है तो आपको दो काम करना है। आप जितने चाहे अक्टूबर के हों, अप्रैल के, ऑन डिमांड को, सबसे पहला काम आपको क्या करना चाहिए, NIOS में आपको लॉगिन करना चाहिए। NIOS में लॉगिन करने के बाद डैशबोर्ड में जाइए, वहाँ नोटिफिकेशन का एक आइकॉन होगा, उसे क्लिक करने के बाद अगर NIOS बोर्ड की तरफ से कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको आया है या मेल आया है कि जी आपका डॉक्यूमेंट का एरर है या आपको फिर से री अपलोड करना है या ये चीज़ें मिस है, तो वो चीज़ें इमीडिएटली आपको कर देना चाहिए। अगर वो चीज़ें आपने नहीं किया है तो हो सकता है कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाए, या अगर इस तरह का कोई मैसेज आपके पास नहीं आया है तो आप इंतजार कीजिए, आपका 100% आपका जो एडमिशन है कंफर्म होगा। और फिर भी अगर बहुत दिन हो रहा है तो हम उपाय बताएंगे। इस वीडियो को इसलिए बनाया गया ताकि हम आपको सॉल्यूशन दे सकें।
आगे सुनिए, अप्रैल 2025 की बात करते हैं। देखिए अप्रैल 2025 की थोड़ी सी कहानी अलग है। अलग क्यों है, इसके पीछे कारण है क्योंकि अप्रैल वालों का जितना काम होना है सब अक्टूबर के बाद होना है। तो जितने बच्चे अभी अप्रैल 2025 में एनरोल कर रहे हैं या कर चुके हैं उन पे एनआईएस बोर्ड अभी उतना ध्यान नहीं दे रहा है। यानी कि अगर आपका एक महीने के अंदर का रजिस्ट्रेशन है और अभी तक कंफर्म नहीं हुआ है और कोई नोटिफिकेशन भी ऊपर से नहीं आया है तो आपको कोई डरने वाली बात नहीं है, आपका 100% आपका यहाँ कंफर्म होगा। बट अगर ज़्यादा है तो अभी हम आपको बताने वाले हैं कि क्या करना चाहिए। ऑन डिमांड वाले सबसे क्रिटिकल केस में आते हैं क्योंकि ऑन डिमांड वालों के पास ज़्यादा समय नहीं होता है और कई ऐसे मामले हमने देखे हैं जहां पर इनका हॉल टिकट एग्जाम से एक दिन पहले आता है। इन चीज़ों में आपको थोड़ा सा पेशेंस रखना होगा कि अगर आप ऑन डिमांड का एग्जाम दे रहे हैं तो आपको अपडेट चेक करते रहना होगा, क्योंकि ऑन डिमांड वाले केस में कोई सॉल्यूशन नहीं है। इसका यही है कि आपका आएगा तो आएगा, तो इसलिए ऑन डिमांड वाले टेंशन ना लें। बहुत रेयर होगा तो आप वो फॉलो कर लेना जो मैं अप्रैल एंड अक्टूबर वालों के लिए बताने वाला हूं, राइट। तो मैं क्या आपको बताने वाला हूं, बेसिकली यहां पर आपको एनआईएस हेडक्वार्टर को, रीजनल सेंटर को आपको मेल करना है। क्या मेल करना है यहाँ पे? सबसे पहली चीज आपको अपने रजिस्टर्ड ईमेल आईडी से मेल करना चाहिए। आपको ये एनआईएस हेडक्वार्टर का ईमेल आईडी कहाँ से मिलेगा मैं भी आपको बताऊंगा। आपका जो भी स्टेट है वहाँ रीजनल सेंटर कौन सा है उसका कहाँ से हमें इंफॉर्मेशन मिलेगा, जैसे उसका ऑफिशियल वेबसाइट वगैरह, वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले एक ज़रूरी बात, जब आप मेल करेंगे तो मेल करने में आपका जो रेफरेंस नंबर है, क्योंकि पेमेंट के बाद तो रेफरेंस नंबर आ जाता है, तो आपका जो रेफरेंस नंबर है आपके ईमेल आईडी पर ही आया होगा और आपका जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है दोनों को मेंशन करना होगा। मेरा नाम ये है, मेरा ये रेफरेंस नंबर है, ये मेरा रजिस्टर्ड ईमेल आईडी है। फिर अपनी प्रॉब्लम जो भी आप बताना चाहते हैं उन प्रॉब्लम को आपको मेल कर देना है। जब आप मेल करते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आज मेल करेंगे कल रिप्लाई आ जाएगा, और ज़रूरी ये भी नहीं है कि इस मेल का आपको रिप्लाई आए ही। इसलिए हर एक दो दिन पे आपको लगातार मेल करना चाहिए ताकि आपका रिप्लाई आ सके। अब आपको लेकर आते हैं हम यहाँ पर एनआईएस के ऑफिशियली जो वेबसाइट है कैसे आप कांटेक्ट करेंगे, मैं आपको पूरा डाटा यहाँ देता हूँ। ये एनआईएस का ऑफिशियल पेज है जो आप देख रहे हैं। इस एनआईएस के ऑफिशियल पेज में सबसे लास्ट में यहाँ पर लिखा हुआ Contact Us, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर आप आएंगे तो ये सारे आपको कुछ ऑप्शंस मिलेंगे। जैसे यहाँ आपको हेडक्वार्टर दिखेगा, आपको यहाँ पर रीजनल ऑफिसेस मिलेंगे, स्टडी सेंटर्स मिलेंगे। मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देना चाहूँगा कि स्टडी सेंटर वाले इस मामले में कोई हेल्प आपकी नहीं करेंगे, क्योंकि स्टडी सेंटर प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस होते हैं और उनका इन चीज़ों से कोई मतलब नहीं होता, वो अपना काम से काम रखते हैं।
दो जगह से आपको हेल्प मिल सकता है, या तो हेडक्वार्टर या तो रीजनल ऑफिस। ये दोनों ही सरकारी होते हैं जो NIOS द्वारा संचालित है। अब अगर हम हेडक्वार्टर पे क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो एक पेज यहाँ ओपन होगा जिसमें वो सारे डिटेल यहाँ पर आपको मिलेंगे, जो डिटेल आप यूज कर सकते हैं या अपने प्रॉब्लम को यहाँ पर कॉलिंग के जरिए बता सकते हैं। हालांकि अगर आप कॉलिंग करेंगे तो शायद ही आपको कोई ऐसा हेल्प मिल पाए जिसकी आप उम्मीद कर रहे हैं, इसलिए बेहतर यही होगा कि इन चीज़ों में आपको मेल करना चाहिए। मेल करने के लिए आपको यहाँ पर अलग-अलग डेजिग्नेशंस के साथ में जो ऑफिसर्स हैं, जो यहाँ पर वर्किंग लोग हैं, उनके आपके टेलीफोन नंबर, फैक्स और ईमेल आईडी मिलेगा, जिसका इस्तेमाल आप यहाँ पर कर सकते हैं। एक चीज़ ईमेल आईडी में आपको ध्यान देना होगा, इसमें कोई भी ईमेल आईडी पे आएंगे यहाँ पे, जैसे देखिए यहाँ पर ब्रैकेट में एट लिखा हुआ है, तो एट लिखा हुआ, एट द रेट लिखा होता है, NIOS होता है, डॉट होता है, ये चीज़ें आपको खुद अंडरस्टैंड करनी होगी कि एट का मतलब होता है एट द रेट है, डॉट का मतलब डॉट लगाना, आपको डीओटी ऐसा नहीं लिखना है। तो ये चीज़ें टेक्स्ट में, इसको आप सही वे में आपको बनाना होगा। डॉट ए सी डॉट इन, जैसे मैं आपको एक ईमेल आईडी यहाँ बना के दिखाता हूँ, देखो D I R triple S, D I R triple S, अब देखो एट की जगह लगा दूंगा मैं एट द रेट, फिर हो गया NIOS, फिर देखो डॉट की जगह डॉट लगाऊंगा, फिर ए सी, फिर डॉट, फिर इन। तो इस तरीके से आपको ईमेल आईडी यहाँ पर अपने सिस्टमेटिक तरीके से बनाना है एंड then आपको मेल करना है। तो ये चीज़ें क्लियर हो गई। अच्छा, रीजनल वाला भी थोड़ा आपको बता देना चाहेंगे कि रीजनल वाले में जो मैं आपको लेकर आया था यहाँ पे रीजनल ऑफिस, हालांकि वहीं पर ऑप्शंस होते हैं रीजनल का भी, आप बाहर आके भी आ सकते हैं रीजनल ऑफिसेज में। ये देखिए, ये हर स्टेट का जो रीजनल सेंटर है उसका प्रॉपर एड्रेस के साथ में ये डिटेल दिया गया है यहाँ पे, ठीक है। हालांकि जैसे यहाँ ईमेल आईडी गायब है, कहीं कहीं ईमेल आईडी ऐसा गायब है, हालांकि आपका नोएडा हेडक्वार्टर से ही काम हो जाएगा, ठीक है। ये तेलंगाना हो गया, अलग अलग यहाँ पर कहीं कहीं दे रखा है, महाराष्ट्र का हो गया, वेस्ट बंगाल हो गया, नागालैंड हो गया, हरियाणा हो गया, केरला हो गया, तो इस तरीके से यहाँ पर आपको मिल जाएगा। अब वापस आपको लेकर आना चाहेंगे हम अपने पेज पे, तो इस तरीके से हमने बताया यहाँ पर आपको मेल करना है। और एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूँ, NIOS किसी भी एडमिशन को ऐसे रिजेक्ट या कैंसिल नहीं करता है, इसके लिए वो प्रॉपर आपको समय देता है। पहले एक बार इन्फॉर्म करता है कि ये चीज़ें हैं, ये एरर है, आप सही करवा लो। दूसरी बार देता है, तीसरी बार देता है, मेरे हिसाब से तीन चार, कई बार पाँच छः महीने तक का समय होता है, बार बार आपको अपडेट मिलता रहता है। अगर आप इन अपडेट्स को बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं, इग्नोर करते जाते हैं, तो ऐसे कंडीशन में NIOS ये बैड मान जाती है, मतलब उनके दिमाग में होता है कि चलो ये इंटरेस्टेड नहीं है या ये इनएक्टिव है, इनको आगे कुछ करना ही नहीं है। सॉल्यूशन तो आपको ही देना होगा ना, प्रॉब्लम उधर से बताया जा रहा है तो। तो अगर ऐसा कोई आपके पास मान लो कि आ, मेल आता है जिसमें आपको बताया जाता है कि आपका ये करेक्शन करना है, ये करना था, आप उसको कर लो। अगर नहीं समझ में आता है तो हमारे टीम से भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा जो टीम का WhatsApp नंबर है nine two eight nine three double seven two four seven, इस नंबर पे आप WhatsApp करके अपनी समस्या बता सकते हैं। आगे हम बात करना चाहेंगे, यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पर अभी केवल और केवल तैयारी करनी है।
आपका एडमिशन 100% कंफर्म होगा। कई बच्चे ये सोच रहे हैं कि जी सर पहले कंफर्म हो जाता फिर हम तैयारी करते हैं, ऐसा थोड़ी होता है भाई। आपने एडमिशन ले लिया ना, तो आप, मैं आपको बता रहा हूँ कि रिजेक्ट किसी का नहीं होता है, सबका कंफर्म होता है। तो एक बार आ गए तो होना ही होना है, ठीक है। तो इसलिए तैयारी में फोकस कीजिए और हमारे app GCC NIOS classes website, इनको ज़रूर आप यहाँ पर डाउनलोड करें, इनरोल करें। और वहाँ पर जो हमारे फैकल्टीज के कोर्सेज हैं, जैसे C L sir thirty five years का टीचिंग एक्सपीरियंस है, डॉक्टर रश्मि, या मैं खुद इसमें डील कर रहा हूँ, या अलग अलग अभी हिस्ट्री का, ज्योग्राफी का अलग अलग, मात्र 99 में हम आपको एक ऑफर में एक बढ़िया सा 500 plus V V I P Y Q questions plus chapter by notes दे रहे हैं, प्रोवाइड कर रहे हैं। इसका लाभ लीजिए, पढ़िए, मेहनत कीजिए, आगे बढ़िए। और कोई यहाँ पर ऐसा नहीं है, आप समय खराब करते रहेंगे, प्रॉब्लम चैलेंज आपके साथ होगा। इसके अलावा अगर आपके पास कोई ऐसे डाउट हैं जो इस वीडियो में क्लियर नहीं हो पा रहा है, तो मैंने हमने फिल्टर कर दिया है। अगर स्टडी मटेरियल से रिलेटेड कोई डाउट है तो आप इस नंबर पे हमें WhatsApp कर सकते हैं, 9643 वाले नंबर पे। अगर जनरल इंक्वायरी है, जैसे कि आप नोटिफिकेशन आपका आ चुका है, कोई प्रॉब्लम आ रहा है, कोई एरर आ रहा है, आप उसको नहीं सही कर पा रहे हैं, आप इस नंबर पे हमें अपनी जानकारी पूछ सकते हैं। और एडमिशन से रिलेटेड है तो ये नंबर यहाँ लिखा हुआ है 9289377247, थोड़ा स्लाइड की वजह से नीचे आ गया है। तो आप ऐसे करके अपने एडमिशन को कंफर्म भी कर सकते हैं, अपनी तैयारी को अच्छा कर सकते हैं और NIOS की दुनिया में बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। उम्मीद करेंगे ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा और इस वीडियो के अकॉर्डिंग जो चीज़ें हमने बताई है उसको फॉलो करके अगर वाकई में आपके साथ प्रॉब्लम है तो आप उसको दूर कर पाएंगे। So thank you so much again, wish you all the best. जय हिंद, जय भारत।